कोरोना की तीसरी लहर को लेकर लगातार सुरक्षा की बात कही जा रही है। कहा यह भी जा रहा है कि ये तीसरी लहर बच्चों के लिए घातक साबित हो सकती है। इसके बावजूद झारखंड में सीनियर बच्चों के लिए स्कूल खोल दिए गए हैं और स्कूल खोलने के एक हफ्ते बाद ही बच्चे कोरोना से संक्रमित होने लगे हैं। मामला है मारवाड़ी स्कूल का, जहां फिलहाल स्कूल को बंद कर दिया गया है।
रैपिड एंटीजन टेस्ट हुआ था, उसमें एक सौ अस्सी बच्चों का टेस्ट हुआ था और उन लोगों ने बाद में करीब करीब डेढ़ बजे के आसपास बताया कि तीन बच्चे आपके माइनर संक्रमित हैं।
हम्म। हम्म।
तो बाद में उन तीन बच्चों को हम लोग ट्रेस आउट किए, चूँकि हमारे बच्चे आठ से बारह रहते हैं और नाश्ता लेके आते नहीं हैं तो भूखे रहते हैं, उनको कोरोना गाइडलाइन के अनुसार उनको नाश्ता लेके नहीं आना है। तो हम लोग जब तक बताते तब तक बच्चे लोग चले गए थे। तो उसके बाद हम लोग उनके घर को फ़ोन किए और वो लोग आइसोलेट उसके बाद हो गए। तीन बच्चे हम लोग का संक्रमित हुआ था।
स्कूल खुलने के बाद शुक्रवार को स्कूल में बच्चों का एंटीजन टेस्ट हुआ, जिनकी रिपोर्ट आई तो सब सकते में रह गए। करीब सौ बच्चों की जांच में तीन बच्चे संक्रमित पाए गए। ये सभी बच्चे नौवीं क्लास के हैं। बच्चों के पॉजिटिव आने के बाद स्कूल प्रशासन ने कई चेंज किए हैं।
सोमवार से हम लोग सारे क्लासेस को रोस्टर वाइज, रोल नंबर में रोस्टर वाइज बुला रहे हैं।
हम्म।
एक सप्ताह हम लोग उनकी उपस्थिति को देखेंगे और फिर जिस क्लासेस में उपस्थिति कम होगी तो उसके लिए फिर कोई निर्णय करेंगे। अभी तत्काल में हम लोग रोस्टर वाइज बुलाएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ नाइन्थ, टेंथ और ट्वेल्थ ये तीन क्लासेस आ रहे हैं, इलेवन का एडमिशन चल रहा है।
बता दें कि कोरोना संक्रमण के रफ्तार को देखते हुए राज्य सरकार ने अनलॉक के तहत कई क्षेत्रों में छूट दी है। इसी कड़ी में एक बार फिर सीनियर बच्चों के लिए भी स्कूल खोले जाने को लेकर निर्देश जारी किए गए हैं। इस निर्देश के तहत छह अगस्त से राज्य के नौवीं से लेकर बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खोल दिया गया है। फिलहाल स्कूल प्रबंधन की ओर से स्कूल को बंद करके सैनिटाइजेशन का कार्य किया जा रहा है। उसके बाद जिला प्रशासन के साथ बातचीत करने के बाद ही स्कूल खोले जाने का निर्णय लिया जाएगा। एक बार फिर स्कूलों में कोरोना का संक्रमण पाए जाने के बाद अभिभावकों में डर पैदा हो गया है। ये थी रांची से आकाश कुमार की रिपोर्ट, bihar tak।